हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात करेंगे कंप्यूटर से जुड़े कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट है, जिस शॉर्टकट कुंजी द्वारा वर्तमान प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड इंसर्ट की जा सकती है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कंट्रोल एम। अगला है ए एल यू है, ए एल यू यानी अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है। अगला है सेल सीमा जी टू से एम ट्वेल्व के लिए सेल संदर्भ होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा J two colon M twelve. अगला है, अगर कोई कंप्यूटर दूसरे को डेटाबेस सुविधा प्रदान करता है तो वह कंप्यूटर जाना जाता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डेटाबेस सर्वर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, दिनांक एवं समय प्रदर्शित होता है, तो दिनांक और समय टास्क बार पर प्रदर्शित होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन फॉन्ट स्टाइल नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है फोर। सुपर स्क्रिप्ट क्या होती है? फॉन्ट स्टाइल नहीं होती है। सुपर स्क्रिप्ट क्या होती है? एक फॉन्ट इफेक्ट होता है, ठीक है। अगला है, कॉम्पैक्ट डिस्क में किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका राइट आंसर है लेज़र तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। अगला है, यूआरएल से तात्पर्य है, तो यूआरएल से तात्पर्य है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। अगला है, आप अपने हैंडआउट में हेडर एवं फुटर जोड़ने के लिए प्रयोग कर सकते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो है हैंडआउट मास्टर का। हेडर एवं फुटर जोड़ने के लिए हैंडआउट मास्टर का प्रयोग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, कस्टम एनिमेशन टास्क पैन का कौन सा विकल्प आपको प्रीसेट अथवा कस्टम घूर्णन पथ लागू करने की अनुमति देता है, अनुमति प्रदान करता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एंड इफेक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तोता प्रेजेंटर एवं उपलब्ध स्लाइड शो विकल्प अभी को समाहित करता है केवल निम्न को छोड़कर, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ट्रांजिशन यानी संक्रमण कमांड, ट्रांजिशन कमांड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगर सिस्टम टाइम एवं दिनांक गलत प्रदर्शित हो रही है तो इसका प्रयोग कर हम रिसेट कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल का प्रयोग करके हम टाइम एवं दिनांक को गलत प्रदर्शित होने से रोक सकते हैं। अगला है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयुक्त होता है, तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग होता है। अगला है, गीगाबाइट से तात्पर्य है, तो गीगाबाइट से तात्पर्य है one zero two four megabyte. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आपके प्रदर्शन की मुद्रित प्रतिलिपि उपलब्ध करवाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑडियंस हैंड आउट।
अगला क्वेश्चन है, सीक्रेट की एन्क्रिप्शन के रूप में जाना जाता है। सीक्रेट की एन्क्रिप्शन के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सिमेट्रिक एन्क्रिप्शन को सीक्रेट की एन्क्रिप्शन के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, वह साधन जिससे इंटरनेट के द्वारा दूसरे कंप्यूटर्स के बीच डेटा एवं फाइल्स का स्थानांतरण किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा एफटीपी यानी फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूचना तकनीकी अधिनियम भारत में संशोधित किया गया था। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा 2008 में सूचना तकनीकी अधिनियम भारत में संशोधित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कियोस्क एक रूप है। तो इसका राइट आंसर है गैर दुकान खुदरा बिक्री नॉन स्टोर रिटेलिंग का रूप है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड इस तरह का एक यंत्र है। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा इनपुट। कीबोर्ड क्या है? एक इनपुट यंत्र होता है। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल वर्कशीट का प्रथम सेल को किस प्रकार लेबल किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ए वन। एक्सेल वर्कशीट के प्रथम सेल को ए वन के द्वारा लेबल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल are को लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा चुने गए पैराग्राफ को राइट अलाइन करने के लिए कंट्रोल are का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में कंट्रोल एस होता है। तो इसका राइट आंसर होगा फाइल को सेव करने के लिए एम एस वर्ड में कंट्रोल एस का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशन प्रदर्शन तैयार करने के लिए प्रयुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर होगा पावर पॉइंट, यानी पावर पॉइंट क्या होता है? एप्लीकेशन तैयार करने के लिए प्रयुक्त होता है। अगला क्वेश्चन है, कितने बिट एक बाइट के बराबर होते हैं? तो इसका राइट आंसर है फोर, यानी एट बिट एक बिट एक बाइट के बराबर होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ए पिक्सल होता है। तो इसका राइट आंसर है तस्वीर का सबसे छोटा ढूंढा जाने वाला भाग ए पिक्सल होता है। अगला है, डिजिटल सिग्नेचर है। तो इसका राइट आंसर होगा पब्लिक की कुंजी इंक्रिप्शन। ये क्या होता है? डिजिटल सिग्नेचर होता है। डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है? पब्लिक की कुंजी इंक्रिप्शन होता है। अगला है, ब्लूटूथ एक उदाहरण है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा व्यक्तिगत क्षेत्र नेटवर्क का एक उदाहरण होता है ब्लूटूथ, यानी पर्सनल एरिया नेटवर्क का उदाहरण होता है ब्लूटूथ। अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क में कंजेक्शन घटित होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ट्रैफिक ओवरलोडिंग की स्थिति में या यातायात ओवरलोडिंग की स्थिति में क्या होता है? नेटवर्क में कंजेक्शन घटित होता है। अगला क्वेश्चन है, वाईफाई का विस्तार है। तो वाईफाई का विस्तार है वायरलेस फिडिलिटी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? वायरलेस फिडिलिटी, वाईफाई का विस्तार होता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की हमने बात की और ये क्वेश्चंस लास्ट 2016 प्री पटवार में पूछे गए थे। आगे भी हम और क्वेश्चंस की चर्चा करते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।